यदि आप कश्मीर घुमने की योजना बना रहे हैं तो आप यह जरूर प्लान कर रहे होंगे कि कश्मीर में चंदनवारी देखने जरूर जाएंगे यदि आप चंदनवारी देखना चाहते हैं तो हम आपको इस वीडियो में चंदनवारी से जुड़ी सारी जानकरी विस्तार से देंगे परन्तु उससे पहले जरूर है कि आप कश्मीर यात्रा से जुड़ी हर छोटी से छोटी जानकर इस वीडियो से प्राप्त कर ले ताकि आपकी यात्रा में कोई परिशानी ना आए जम्मु कश्मीर की गर्मियों की राजदानी श्री नगर देश का एक प्रमुक परिटन स्थले यदि आप धर्ती का स्वर गार्थात कश्मीर घुमने की योजना बना रहे हैं तो श्री नगर के से पहुचे यह आपकी सामने सबसे बड़ा सवाल होता है श्री नगर तक सीधी रेल सेवा नहीं है यहां केवल सडक और वायू मार्क के जरी ही पहुचा जा सकता है जेलम नदी के किनारे बसा श्री नगर डल जील, खुब्सुरत गार्डन और हाउसबोट के लिए प्रसिद्धे श्री नगर में स्थिर डल जील चार ओवड़ से मुगल गार्डन से गिरिये और इसमें हाउसबोट स्थिधे तता शिकारे चलते हैं गोर्थलब है कि श्रीनगर सडक मार के जरिये पूरे देर से जुड़ा हुआ है श्रीनगर बस के जरिये आसानी से पहुचा जा सकता है श्रीनगर तक दिल्ली पंजाब हरेना आदि कई शहरों से सीधी बस सेवा है इसके लावा जम्मू शहर से भी सीधी बस सेवा श्रिनगर के लिए सड़क के रास्ते अगर आप श्रिनगर जा रहे हैं तो आपको जम्मू होकर ही जाना होगा सड़क मार्ग से श्रिनगर जाने में हाला की समय जादा लगता है लेकिन रास्ते में मिलने वाली प्राकरति खुपसूरती आपकी सारी थकान मिटा देती है एसी अद्विती प्राकर्ति खुबसूरती का लुत्फ आप हवय यात्रम नहीं उठा पाएंगे आप जम्मू तक ट्रेन से भी आ सकते हैं परन्तु जम्मू से श्रिनगर आपको बस या टेक्सी से ही जाना पड़ेगा क्योंकि श्रिनगर तक रेल सेवा नहीं है श्रिनगर बस स्टेंड पर उतरने के बाद आप आटो रिक्षा या टेक्सी से आपकी होटल या हाउस बोट तक पहुंच सकते हैं आटो रिक्षा का किराया बहुत कम होता है जो की दूरी के आधार पर लिया जाता है एरोपलेन से श्रिनगर पहुचना थोड़ा सा महेंगा जरूर है लेकिन सबसे बेस्ट तरीका यही है श्रिनगर तक भारत के लगबग हर बड़े शहर से उड़ान सेवा उपलब दे एरोप्लेन के जरी दिल्ली से नौन स्टाफ फ्लाइट से श्रिनगर पहुचने में करीब डिर्ड घंटा लगता है यदि आप दो से तीन महिने पहले फ्लाइट का टिकेट बुक करा लेते हैं दिल्ली से श्रिनगर का नौन स्टाफ फ्लाइट का किराया केवल 2500 से 3000 रुपे पड़ता है यदि आप वन या टू स्टाफ फ्लाइट चुनते हैं तो किराया और भी कम हो जाएगा एरोप्लेन से जाने में आपका भहुत सारा समय बचता है और रास्ते में कोई परिशानी भी नहीं होती यदि आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो हमारा आपको सजेशन ही कि आप फ्लाइट के द्वारा ही श्रिनगर जाइए एर एशिया, इंडिगो, स्पाइस जेट, गो एर, एर इंडिया आदी, एरलाइन्स, दिल्ली से श्रिनगर के लिए प्रती दिन कई उडाने संचलेट करती हैं श्रिनगर एरपोर्ट पर उतरने के बाद आपको अपने होटल अत्वा हाउस बोट तक जाने के लिए टेक्सी करनी पड़ेगी क्योंकि आटो रिक्षा तथा बस आपको एरपोर्ट पर नहीं मिलेगी श्रिनगर एरपोर्ट से श्रिनगर सिटी अत्वा डल जिल तक का टेक्सी का किराया 700 से 800 रुप है आप यहां किराया कम करने के लिए बारगें नहीं कर सकते क्योंकि यहां टेक्सी यूनियन है तता टेक्सी वालों की मोनोपोली है श्रिनगर की डल जिल के हाउसबोर्ट में कुछ समय न बिताना चाहे आप हाउसबोर्ट को एक दिन के लिए अनलाइन बुक कर सकते हैं अत्वा श्रिनगर पहुँचने के बाद आप डल जिल पर जाकर सीधे हाउसबोर्ट बुक कर सकते हैं house boat का एक दिन का किराया 700 रुपे से लेकर 2000 रुपे तक होता है कुछ luxury house boat का एक दिन का किराया 5000 रुपे तक भी होता है आप अपने बजट के अनुसार house boat चुन सकते हैं यदि आप online house boat बुक करते हैं तो आपको किराया बहुत कम पड़ेगा क्योंकि online sites बहुत भारी discount देती हैं आप श्रीनेगर में पहले दिन होटल की बज़ाए house boat ही बुक करें house boat पर आपको breakfast, lunch तता डिनर की भी सुविधा मिलेगी परन्तु आप house boat पर केवल breakfast का ही package ले क्योंकि house boat का खाना ज्यादा अच्छा तता हाईजिनिक नहीं होता है डल जिल के किनारे कई अच्छे वेज तचा नौन वेज रिस्टोरेंट है आप house boat की बज़ाए वहाँ lunch या डिनर करें house boat पर check-in करने के बाद आप house boat पर चाय अत्वा कॉफी के साथ डल जिल को नहार सकते है तथा house boat पर घूम सकते है शाम को आप डल लेक में शिकारा राइट का आनन ले सकते है शिकारा छोटी नाव के समान होते हैं एक घंटे की शिकारा राइट की cost साड़े 500 रुपे होती है यदि आप दो घंटे शिकारे पर घूमते हैं तो cost 800 रुपे होती है यह cost पूरे शिकारे की होती है एक शिकारे पर अधिकतम चार लोग बेट सकते हैं तथा यदि आप चार से जादा सदस हैं तो आपको दो शिकारे के राइपर लेने होंगे शिकारा आपको houseboat से pick करेंगे तथा वापस आपके houseboat पर ही drop करेंगे इसमें कोई दोमत नहीं है कि शिकारा पर डल जिल की सेर आपको पूरे जीवन पर याद रहेगी आप houseboat के लावर शिकारा राइड डल जिल के किनारे से भी ले सकते हैं सेकड़ो शिकारे टूरिस्ट के इंतजार में डल जिल के किनारे पर खड़े रहते हैं शिकारा राइड के बाद आप राधा की रसोई अत्वा विशाल वेशनो भोजनाले पर डिनर कर सकते हैं यह दोनों restaurant vegetarian है खाना बहुत स्वाधिस्ट है तता rate भी reasonable है यह restaurant डल जिल में houseboat की श्रंखला के पास इस्तिते रात में आप houseboat से श्रिणगर की खुबसूरती नहारे उसके बाद आप houseboat में rest करें इस प्रकार आपका खुबसूरत कश्मिर में पहला दिन समापत होता है दूसरे दिन आप सुभा houseboat पर breakfast करें तता अपना सामन पेक करें तता पहलगाओं के लिए प्रस्थान करें houseboat से आप नाव के द्वारक किनारे पर आएं तता किनारे पर सेकड़ो टेक्सी खड़ी रहती है उन में से एक कौप पहलगाओं जाने के लिए बुक करें रुइन्स ग्यारो सो साल पुराना राजा अवंती वर्मन द्वारा निर्मीद भगवान विश्नु का मंदिर है हाला कि यह मंदिर टूट फूट गया है परंतु फिर भी देखने लायक है पहलगाओं पहुँचने में आपको पांच घंडे का समय लगेगा इसलिए आप रास्ते में किसी अच्छे ढबे पर लंच कर लें आपकी टेक्सी का ड्राइवर आपको इस मामले में गाइड कर देगा यदि आप श्रिनगर से 10 बजे सुबह पहलगाओं के लिए निकलते हैं तो आप रुकते रुकते तता सुन्दरता का आनद लेते हुए भी जाएंगे तो भी आप 3-3.30 बजे तक आराम से पहलगाओं पहुँच जाएंगे यदि आपने पहले से होटल बुक कर रखा है तो आप महाँ जाएं यदि आपने आनलाइन होटल बुक नहीं किया है तो टेक्सी वाले की मदद से अपने बजट के हिसाब से 800 रुपे से 2000 रुपे पर डे का होटल बुक कर सकते हैं इसके बाद आप पेमेंट देकर टेक्सी वाले को छोड़ दे तता होटल में चेक इन करें शाम की चाई या कफी आप होटल के बाहर लान में बरफिले पहाडों को देखते हुए पिए यदि आपका मन करें तो आप होटल से बाहर वेली में टहलाएं इसके बाद रात का खाना आप होटल में ही खाएं तता रात में आराम करें इस प्रकार आपका मेजिस्टिक कश्मीर में दूसरा दिन समप्त होता है तीसरे दिन सुभर पहल गाओं में अपने होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल से ही चंदनवारी, बेथवा वेली तथा अरू वेली गले टेक्सी बुक कर सकते हैं इन तीनो स्पोर्ट को गुमाने का टेक्सी का किराया पंदरा सो रुपे से आठा सो रुपे की बीच है पहल गाओं से चंदनवारी केवल पंदरा किलमेटर दूर है चंदनवारी एक बहुती खुपसरत स्पोर्ट है जहां से उंचे पहाड, जूमते पेड और रंग बिरंगे फूल दिखते हैं यदि आप यहां अप्रेल से अक्टूबर के महीने में आते हैं तो आपको वास्तों में लगेगा कि आप जन्नत में आ गए हैं आप यहीं इस्तित किसी ढाबे पर लंच करें इसके बाद आप बेताब वेली जाएं 1983 में एक बॉलिवूड रॉमांटिक फिल्म आई थी जिसमें सनी देवल और अमरिता सिंग एक साथ नजराये थे उस फिल्म की शूटिंग इसी घाटी में हुई थी इस फिल्म के नाम पर ही इस घाटी का नाम बेताब वेली रखा गया है नर्म घास के मेदान और हसीन पहाडियों से घिरी यह घाटी पहलगाओ और चंदनवाडी के भी चिस्तिते जहां से एक मार्ग अमरनात मंदिर को भी जाता है यह एक खुबसुरत और बहद आकरशक घाटी जो हरे भरे घास के मेदान और बर्फिली चोटियों से घिरी हुई है चंदनवाडी से लोटते समय आप बेताब वेली में घुमें बेताब वेली के बाद आप आरू वेली जाईएगा आरू वेली एक महतपूर्ण परेटक स्थले इस वेली के बीचो बीच एक नदी है जिसके किनारे आरू गाउं बसा हुआ है यहां आप हर्स राइडिंग ट्रेकिंग आदी कर सकते हैं इस वेली में आकर आपको स्विट्जर लेंड जैसा अनुबह होगा तथा आपका मन इस वेली से वापस जाने का ही नहीं होगा आपका मन करेगा कि आप इसी गाउं में बस जाएं आरू वेली में आपको चाई नैश्टी की दुकाने भी मिल जाएंगी आरू वेली के बाद आप पहल गाउं गोमते हुए अपनी होटल में आ जाएं तथा रात का डिनर अपनी होटल में ही करें चोथे दिन आप होटल में ब्रिकफास्ट करके गुलमर्ग के लिए निकलें पहलगाओं से गुलमर्ग की दूरी 140 किलोमेटर है तथा पहलगाओं से गुलमर्ग पहुँचने में 4 से 4.5 घंटे का समय लगता है आपको आपकी होटल से ही गुलमर्ग के लिए टेक्सी मिल जाएगी होटल वाले ततकाल टेक्सी पुला देते हैं टेक्सी का किराया 2500 से 3000 रुपे के बीच होता है आप बारगेन करके टेक्सी का किराया कम भी करा सकते हैं यदि आप सुबह 10 बजे भी पहलगाव से गुलमर्ग के लिए निकलते हैं तो आप धाई बजे तक गुलमर्ग पहुँच जाएंगे आप चाहें तो रास्ते में लंच भी कर सकते हैं या आप गुलमर्ग पहुँचकर अपनी होटल में लंच कर सकते हैं यदि आपने गुलमर्ग के लिए आनलाइन होटल बुक की है तो वह आपको बहुत सस्ती पड़ेगी परन्तु गुलमर्ग पहुँचकर यदि आप होटल सर्च करते हैं तो होटल वाले बहुत ज़्यादा रेड बताएंगे जो तीन हजार से चार हजार रुपे तक भी हो सकता है जबकि आनलाइन बुक करने पर उसी होटल में आपको पंदरा सो रुपे में रुम मिल जाएगा पूरे कश्मीर में सबसे ज़्यादा महेंगे होटल गुलमर्ग में ही है इसलिए यहां के होटल आनलाइन ही बुक करें अनित्था यह होटल वाले आपको लूट लेंगे गुलमर्ग में होटल में चेक इन करने के बाद आप होटल के बाहर प्रकरती की गोद में चाई नाश्ते का आनन ले तदा कुछ देर होटल के बाहर पेधली गुलमर्ग घुमाए रात में होटल में डिनर करके सो जाएं इस प्रकार आपका कश्मीर में चोथा दिन समापत होत गंडोला राइड केते हैं आप पोनी अर्थात गोड़े पर बेटकर गंडोला राइड के टिकेट काउंटर अर्थात स्टार्टिंग पाइंट तक भी जा सकते हैं आप गंडोला स्टार्टिंग पाइंट तक अपनी होटल से पेदल भी जा सकते हैं यहां केवल 20 मिनट में प कुंगदूर का होता है इसका किराया 740 रुपए है सेकेंड फेस कुंगदूर से अपरवात तक का होता है इसके किराया 950 रुपए होता है यहां किराया आने तथा जाने दोनों और का मिला कर होता है यहां कुल 100 केबल कार है एक केबल कार 6 लोगों को ले जाती है केबल कार पह अर्थात अपरवाद तक जाना चाहते हैं तो केबल कार आपको 3747 मिटर तक उपर ले जाती है यहां पहुँचने में लगबग 12 मिनट लगते हैं गंडोला राइट से फेज 1 या फेज 2 पर उतर कर स्नो एक्टिविटीज को इंजॉय किया जा सकता है अब परिटो के मन में यह सवाल उठता है कि फेज 1 पर जाएं या फेज 2 पर यदि आप अपरेल मई तथा जून में गुलमर्ग आते हैं तो ही आपको फेज 2 तक जाना चाहिए क्योंकि इन तीन महिनों में फेज 2 पर ही बर्फ मिलती है तथा महीं पर स्नो एक्टिविटीज जैसे स्किंग, स्नो बाइकिंग आदी होती है इन तीन महिनों में फेज 1 पर बर्फ नहीं मिलती है अन्य सभी महिनों में फेज 1 तक ही जाना चाहिए क्योंकि सारी स्नो एक्टिविटीज फेज वन पर ही होती हैं फेज टू पर नहीं कुंगदूर अत्वा अपरवाथ में स्नो एक्टिविटीज करने के बाद आप गंडोला से वापस गुलमर्ग आ जाएं रात का खना आप अपनी होटल में ही खाएं तथा आराम करें क्योंकि आप स्नो एक्टिविटीज के बाद बहुत ज़्यादा थक जाएंगे एक महतुमन बाद गुलमर्ग अपनी स्नो एक्टिविटीज के लिए देश भर में फेमस है यदि आप अपरेल मई तथा जून में कश्मीर घुमने का प्लान बना रहे हैं तो आपको सुनो केवल गुलमर्ग में ही मिलेगा तथा वह भी कुंगदूर अत्वा अपरवात में है अन्य जगह पर बर्फ भाड़ों पर रहती है जहां जाना संभव नहीं है केवल गुलमर्ग में ही आप गर्मियों में बर्फ को हाथ से चू सकते हैं चटे दिन आप गुलमर्ग से श्रीनगर के लिए प्रस्थान करें गुलमर्ग में आप होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद होटल से ही टेक्सी बुक करें गुलमर्ग से श्रीनगर की दूरी केवल 50 किलोमेटर है तता टेक्सी का किराया 1500 से 1800 रुपे के बीच है श्रीनगर में होटल दो दिन के लिए बुक कर सकते हैं या आटो रिक्षा से श्रीनगर लोकल साइट सीन कर सकते है prepared ट्यूलिप गार्डन खुला हो तो उसे अवश्य देखने जाईएगा यहां गार्डन अप्रेल में केवल 20-25 दिन के लिए ही खुला रहता है क्योंकि ट्यूलिप फ्लावर साल में केवल 20-25 दिन ही खिलते हैं इसके बाद आप श्री नगर में चश्मेशाही, निशानदबाग तता शालिमार भाग घूम सकते हैं इन तीनों बागों को ही समिलित रुप से मुगल गार्डन्स कहा जाता है और ये तीनों बाग डल जिल के किनारे ही इस्थित हैं इसके बाद आप शिनगर में डल लेके किनारे स्थित किसी अच्छे रिस्टोरेंट में लंच कर सकते हैं लंच के बाद आप शंकरा चाय टेंपल देखने जाएं लोटते समय आप शिनगर का हार्ट कहलाने वाला लाल चोक देखें तथा यदि आप शौपिंग करना चाहें तो लाल चोक पर आप यह कर सकते हैं इस चोक पर कभी कभी शुकरवार के दिन पत्थर बाजी भी हो जाती है यदि ऐसी स्थिती हो तो आप लाल चोक को देखना इस्थगित भी कर सकते हैं बाकी पूरा कश्मीर परिटेकों के लिए पूरी तरह सुरक्षित है इसके बाद आप डिनर करके रात में अपने होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थात साथवे दिन आप जल्दी ब्रिक्टफास कर लें तता टेक्सी बुक करके सोनमर्ग के लिए निकलें सोनमर्ग श्रीनगर से 81 किलोमेटर दूर है तता सोनमर्ग पहुंचने में 3 घंटे का समय लगता है श्रीनगर से सोनमर्ग जाने तता वापस आने का टेक्सी का अधिक्तम किराया 25 रुपे होता है सोनमर्ग के लिए आप सुबह 8 बजे तक निकल जाएं ताकि आप सोनमर्ग 11 बजे तक पहुँच जाएं सोनमर्ग को मिडोज ओफ गोल्ड अर्था सोने की घास वाली जगए कहते हैं सोनमर्ग में आप पोनी राइट का आनन उठाएं सोनमर्ग में ही आप लंच करें निकल जाएं ताकि आप अंधरा होने से पहले श्रीनगर वापस आ जाएं सोनमर्ग से श्रीनगर का रास्ता रात में बहुत ज़्यादा सेफ नहीं है यदि आप ज़्यादा घूमना चाहते हैं तो सुबह श्रीनगर के होटल से और जलती सोनमर्ग के लिए निकले अगले दिन अर्थात आठवे दिन सुबह का ब्रेकफास्ट करके आप होटल से चेक आउट करें तता टेक्सी के द्वारा एरपोर्ट अथवा रिक्षा के द्वारा श्रीनगर बस स्टेंड पर आ जाएं होटल से एरपोर्ट वापस जाने का टेक्सी का किराया 700 रुपए होता है यदि आप फ्लाइट से दिल्ली या कहीं और जा रहे हैं तो एरपोर्ट पर अपने गंते विस्थान के लिए बोर्डिंग करें यदि आप बस से जा रहे हैं तो श्रीनगर से जम्मू के लिए बस का टिकेट ले ले तता वापस अपने घर की जर्नी इंजॉई करें अब हम आठ दिन की इस कश्मीर यात्रा के कुल खर्च पर बात करते हैं चार लोगों का दिल्ली से श्रीनगर तता रिटर्ण श्रीनगर से दिल्ली का फ्लाइट का किराया 20,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का टेक्सी का कुल किराया 16,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का होटल तता हाउस बोट का किराया 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का भोजन का खर्च 14,000 रुपए चार लोगों का आठ दिन का साइट सीन तर्था एक्टिविटी का खर्च 10,000 रुपए चार लोगों का कश्मीर में आठ दिन का अधिक्तम कुल खर्च 12,000 रुपए इसे हम 4 से भाग देते हैं तो प्रतिवेक्ति अधिक्तम कुल खर्च 18,000 रुपे आता है इस प्रकार आप केवल 18,000 रुपे में शांदार तरीके से फ्लाइट को शामिल करते हुए कश्मीर गूम सकते हैं यदि अब फ्लाइट की जगे बस से कश्मीर आते हैं तो प्रतिवेक्ति खर्च घटकर केवल 15,000 रुपे ही होगा यदि आप आप आनलाइन होटल बुक कर लेते हैं तो होटल का खर्च 14,000 रुपे से घटकर केवल 9,000 रुपे ही आएगा तो अब इंसार मत कीजिए चल्दी कश्मीर गूमने का प्लान बनाईए और अधिक जानकारी के लिए हमें मेसेज करें यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उप्योगी लगी हो तो हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज हमारे चेनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तथा बेल आइकन भी दबाईएगा